जैसे ये गाड़ी उतर रही है, इसको उतरना है तो यहां से ये उतरेगा और फिर यहाँ चल जाएगा, कहेगा जा गलती से उतर गई ना उतरना था, तो फिर चढ़ेगा इधर से, जो ससुरा तो नहीं यहाँ से। कंपनी का मालिक सीईओ जाम में फसल रहेगा, गांधी सेतु में चल रहे ससुरा तो नहीं। देखिए Expressway और Highway में अंतर ये होता है कि Expressway जो होता है वो एक्सेस कंट्रोल होता है। एक्सेस का मतलब होता है एंट्री करना, लेकिन वो एंट्री नहीं करने देगा, आप Expressway पे एंट्री नहीं कर सकते। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? वो क्या होता है, एक्सेस कंट्रोल रहता है। तो जब भी कहेगा एक्सेस कंट्रोल Highway है तो उस Highway पे आप एंट्री कर लेंगे, नहीं कर पाएंगे। Expressway की खासियत होती है वो क्या होता है, एक्सेस कंट्रोल होता है। एक्सेस कंट्रोल का मतलब समझ रहे हैं ना, कोई जा नहीं सकता है, कोई बाहर निकल नहीं सकता है। जहां से वो आपको परमिशन देगा आप वहीं से जा सकते हैं, वहीं से निकल सकते हैं। अन्य जगह पे सोचिएगा देहात की सड़क की तरह की घुस जाए तो नहीं जा सकते हैं। जैसे यहां देखिए, ये आपका एक्सेस कंट्रोल है। ये कितने लेन का है, तो भाई ये 4 लेन का है, दो गो इधर से और दो गो इधर से, और जिसको निकलना है वो यहां से निकल जाएगा, परमिशन दिया हुआ है। बाकी जगह पे देखिए, बाकी जगह पे क्या लगाता है, बाउंड्री लगा देता है। निकलना है तो यहीं से निकल जाइए और यहां से निकल जाइए, ठीक है। और अगर ये क्रॉस कर दिए तो आप यू टर्न नहीं मार सकते, अब आप इसमें घुमा के गाड़ी नहीं ले जा सकते। फिर अगला 15-20 किलोमीटर बाद एगो यू टर्न दिया होगा, वहां से आपको क्या मारना पड़ेगा, यू टर्न। यानी Expressway पे गलती की है ना तो आराम से समझिए कि 25-30 किलोमीटर तो आपको आगे ले जाएगा। आप यू टर्न मार ही नहीं सकते इस पर, दूसरी कोई गाड़ी नहीं आ सकती। ये काफी हाइट पर बनाया गया रहता है। एक किस Highway को, Expressway को। एक्सेस कंट्रोल का मतलब समझ गए ना क्या होता है, बाहर के कोई आदमी एंट्री नहीं कर। यहां से देखिए दीवार लगा देता है यहाँ पे, इस साइड से भी क्या लगा देता है दीवार, जानवर भी नहीं आ पाते हैं, नहीं तो पता चलता है कभी कुत्ता आ जाता है, या फिर आप देखिएगा मवेशियों को लोग खुला छोड़ देते हैं, गाय वगैरह को, Highway पे आ जाएंगे तो वो भी मर रही हैं और साथ में एक्सीडेंट भी करा देते हैं। तो एक्सेस कंट्रोल होना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिहार में एक भी जगह एक्सेस कंट्रोल नहीं है। यहाँ तो ब्रिजवा पे गाय चढ़ जाती है, नीचवा से बेचारी चढ़ते चढ़ते ऊपर चल जाए। जितना दुर्दशा यहाँ होता है गाय का, हमको नहीं लगता कहीं होता। बेचारा प्लास्टिक खा खा के 3 दिन में मरेगी, देखिएगा अजीब टाइप का, इतना तड़प के मरेगी सब। दूध निकालने के समय देखिएगा ना, इतना मोटा सुई लगाई गाय एकदम छटपटाने लगती है। अब दूध निकालने के लिए पूरा, अब बेचारा बच्चा के लिए कुछ बचबे नहीं करता है। तो ये एक्सेस कंट्रोल समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इस पे चढ़ने उतरने के लिए ट्रैम्पेट इंटरचेंज बनाया जाता है। देखिए इसे कहा जाता है डायमंड इंटरचेंज, ये Highway पे चढ़ने के लिए बनाता है। आप किसी भी डायरेक्शन से आके, ये है आपका मेनली Expressway, ये है क्या Expressway, और बाकी जो झमेला है वो इसके चढ़ने उतरने के लिए बनाया गया है। ये आपको इस Expressway से कहीं से भी इंटरचेंज कर सकते हैं, इसके स्पीड में कोई चेंजिंग नहीं आएगा। किसी को इस पे चढ़ना है, इस सड़क पे जा रहा है, चढ़ना है, अब यहां से जाएगा ना इस सड़क पे, तो यहां से घूमेगा ऐसे चढ़ के चला गया। समझ में आएगी नहीं आ गया? तो वो पूरा राउंड लेके, अगर किसी को उतरना है इसमें से, जैसे ये गाड़ी उतर रही है, इसको उतरना है तो यहां से ये उतरेगा और फिर यहाँ चल जाएगा, कहेगा जा गलती से उतर गई ना उतरना था, तो फिर चढ़ेगा इधर से, जो ससुरा तू नहीं यहाँ से घूम के आएगा वहां पे, और फिर इधर जाके क्या होगा, मिलेगा यहाँ पे कहीं अपना। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इतना खर्चा आता है इस सब चीज का, तो काफी ये एक्सपेंसिव चीज होता है, इतना बड़ा राउंड मारना पड़ता है। तो ये डायमंड इंटरचेंज, ट्रम्पेट इंटरचेंज, ये इंटरचेंज मतलब इस सड़क से उस सड़क पे जा सकते हैं आप लोग, तो इससे स्पीड डिस्टर्ब नहीं होती है, कंटिन्यूअस स्पीड होती है। और यही होती है सफल विकास की सबसे पहली कहानी। अगर किसी भी राज्य में Expressway का जाल बिछा हुआ है, उस राज्य को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। और बिहार को जो कहा जाता है ना कि आगे बढ़ेगा आगे बढ़ेगा, यहाँ पे लॉजिस्टिक कॉस्ट 18% है। मतलब एक सामान जो भी आप यूज करते हैं ना, उसमें 18% पैसा केवल उसके ट्रांसपोर्टेशन का लगा है, जबकि दुनिया का कोई भी देश जो विकसित है उसका लॉजिस्टिक परसेंट 8% से ज्यादा नहीं होता है। तो हमारे बिहार में जो महंगाई है वो 10% तो फालतू है, 25-25% तक का बिहार का on an average 20% logistic cost है बिहार का, कई जगहों पे तो 25% है। यहाँ पे तो हम लोग जो आपको जो दे रहे हैं लोग पैसा, उसका 10% तो फालतू दे रहे हैं लोग, किस चीज का? लॉजिस्टिक कॉस्ट का। रीजन क्या है कि गांधी सेतु पे ट्रक वाला जाम में फंसा है 10 दिन, 10 घंटा तक लग जाता है। मतलब समझ रहे हैं, ये इसको 100 किलोमीटर जाने में ना यहाँ 5 घंटे लगते हैं, और इस पर स्पीड लिमिट होती है 120, मतलब 120 पे चलिएगा तो कोई दिक्कतें नहीं आपको, 120 से नीचवा चलिएगा तो पिछवा लग आएगा, समझा? अब सोचिए 1 घंटा से भी कम, 50 मिनट में 100 किलोमीटर। आप लोग 100 किलोमीटर कभी कल्पना कर सकते हैं बिहार में 50 मिनट में आएंगे? जिस दिन आप बिहार में 100 किलोमीटर की डिस्टेंस 1 घंटे में चल सकते हैं, तब आप कहिएगा कि बिहार आगे जाएगा। बाकी चीजें हो जाती हैं कि जो कहा जाता है ना कि अंधों में काना राजा, तो नेतवा क्या किया है, सब एजुकेशन तो चौपट किया है सब बिहार का, किसी को पता ही नहीं चलने देता है कि लॉजिस्टिक कॉस्ट क्या होता है, टाइमिंग क्या होता है, यहाँ पर कोर सेक्टर इंडस्ट्रीज क्या होते हैं। तो लोगों को कहेंगे विकास हो रहा है, जो इतने विकास हो रहा है यहाँ पर 100 किलोमीटर जाने में 4 घंटा लगेगा। अगर कोई बड़ी कंपनी आएगी ना, सबसे पहले देखती है लॉजिस्टिक कॉस्ट कितना है, कहिएगा 10% से ज्यादा उठ के चल जाएगा यहाँ पर। यहाँ कितना परसेंट है? एवरेज है 20। एवरेज का मतलब होता है वो हाई वैल्यू नहीं है, वो हाई और लो के बीच के एवरेज। अब कहेंगे कंपनी क्यों नहीं आ रही है? हाँ, कंपनी का मालिक सीईओ जाम में फसल रहेगा, गांधी सेतु में चल रहे जरूरत नहीं, समझ आ रहा है ना, 4 घंटा इनको चलेगा। तो ये क्या चीज है भाई? Expressway. तो Highway और Expressway में अंतर समझ में आ गया ना। Highway क्या होता है, गौवा सटले होता है, कोनो साइकिल लेके चढ़ा देता है उस पर, और कोनो का बकरी मर गई तो फिर बवाल हुआ फिर, पैसा। मुर्गी मरी तो ले लेता है अच्छा खासा पैसा, तो बकरी है, इसमें कोई टेंशन नहीं रहता है। Expressway पे तो भारत में Highway देखना है, Highway का बाप हो गया है कौन? Expressway.